Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूं एक collective reading और आज इस रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पर्सन का क्या इरादा है आपके साथ रिश्ता रखने के बारे में, ठीक है। INTENTION क्या है उनका, अब क्या INTENTION है, रिश्ता रखना है, नहीं रखना है, कंटिन्यू करना है, नहीं करना है, बात करनी है, नहीं करनी है, ये सब चीज़ें देखेंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे आप लोगों की कोई भी सिचुएशन हो सकती है। रीडिंग मैरिड और अनमैरिड कोई भी पर्सन देख सकता है। timeless reading होगी, जब भी आपके सामने आएगी आप इसे देख सकते हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स, collective और general reading है तो आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपके पर्सन का इरादा क्या है अब। Please universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, guide कीजिए, बताइए क्या इरादा है व्यूअर्स के पर्सन का उनको लेकर। First one is seven of wands, Aries, Leo and Sagittarius, मेष, सिंह एंड धनु राशि, जजमेंट। प्लीज यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। नाइन ऑफ वॉन्ड्स, गाइड कीजिए, बताइए क्या इरादा है मेरे व्यूअर्स के पर्सन का। द फूल, गाइड कीजिए universe. Five of wands, guide कीजिए यूनिवर्स, क्या इरादा है व्यूअर्स के पर्सन का। जस्टिस, इनके रिश्ते को लेकर क्या इरादा है इनका। पेज ऑफ पेंटिकल्स, हो सकता है आप लोगों के बीच में एज गैप हो गाइस, या आपके पर्सन थोड़ा पास्ट में उन्होंने आपके साथ थोड़ा मैच्योरली ट्रीट नहीं किया था, जैसे एक मैच्योर पर्सन होता है ना, वो उन्होंने नहीं करा था। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स, क्या इरादा है इनके पर्सन का इनको लेकर। टेन ऑफ कप्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स, क्या इरादा है इनके पर्सन का इनको लेकर। Three of wands, bottom of the deck ace of pentacles. कुछ कार्ड्स मुझे क्लैरिफाई करने हैं, मैं हैंड टू हैंड कर लेती हूँ। सेवन ऑफ वॉन्ड्स को क्लैरिफाई कीजिए, किससे गार्ड कर रहे हैं ये अपने आप को, प्लीज़ यूनिवर्स बताइए। नाइन ऑफ वॉन्ड्स को क्लैरिफाई कीजिए, गाइड कीजिए यूनिवर्स, किससे इनकी इतनी कॉन्फ्लिक्ट हो रही है, गाइड कीजिए।
स्ट्रेटजीज बन रही है उनकी अब। क्या डिसीज़न ले लिया है अब इन्होंने, क्या स्ट्रेटजीज और क्या डिसीज़न है इनका, गाइड कीजिए। <laughs> आप में से काफ़ी लोग मुझे लॉन्ग डिस्टेंस relationship में लग रहे हो या जोग्राफिकली आप लोग दूरियों पे लग रहे हो गाइस। हो सकता है यहाँ पे आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक कर रखा हो, आप लोगों को कम्युनि-, नो कम्युनिकेशन जोन में डाल रखा हो, आपसे उन्होंने ब्रेकअप कर रखा हो, सेपरेशन पीरियड में हो। कुछ लोग तो बिल्कुल बात ही नहीं, नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि हो सकता है काफ़ी लोगों के पर्सन ने उन्हें ब्लॉक कर रखा है और काफ़ी लोगों के पर्सन ने अपने चारों तरफ वॉल खड़ी कर रखी है। यहाँ पे ये चीज़ है। मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन ने ना बेसिकली, अ, किसी थर्ड पार्टी इशू की वजह से, किसी ट्रस्ट इशू की वजह से, किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आपको ब्लॉक करा था। आप अपने चारों तरफ वॉल खड़ी करी थी, आपको बेसिकली ऐसा दिखाया था कि वो आपके बिना बेहद ज़्यादा सुखी हैं, बेहद ज़्यादा सुख रह सकते हैं, ऐसा यहाँ पर दिख रहा है। आपके पर्सन का गाइस देखिए इरादा तो बहुत नेक मुझे दिखाई दे रहा है, क्योंकि overall energy ace of pentacles की आई है। हेल्दी बिगनिंग तो करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग आपके साथ करना चाहते हैं यहाँ पर, ठीक है। हो सकता है पर्सन की फैमिली हो आप, हो सकता है ये सब सपना था आपका, इस सपने को पूरा करना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने इस कार्ड को क्लैरिफाई भी करा, जो मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन ना कोई स्ट्रेटजीज भी बना रहे हैं कि आपको अपने साथ कहीं दूर ले जाने की। यहाँ पर बेसिकली मुझे यहाँ पे गाइस दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन इस समय पे जिस भी सिचुएशन में है ना, उन्होंने अपने आप को उस सिचुएशन से भी गार्ड कर लिया है। चाहे वो ट्रस्ट इशू हो, यानी कि उससे वो दूरी बना रहे हैं, चाहे वो थर्ड पार्टी हो, चाहे ट्रस्ट इशू हो, चाहे मिसअंडरस्टैंडिंग हो, इनमें से कुछ भी आप लोगों की सिचुएशन है ना, आपके पर्सन ने इससे भी अपने आप को दूर कर रखा है। कहीं ना कहीं गाइस आपके पर्सन जो पास्ट में आप लोगों के बीच में जो भी इश्यूज हुआ था ना, उससे अपने आप को हील करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, और उसका मेन कारण है उनका आपकी तरफ बढ़ने का, आपको न्याय दिलाने का, आपको ऑफ़र करने का, इक्वल गिव एंड टेक करने का, आपके साथ एक न्यू बिगनिंग करने का। आपके पर्सन के माइंड में इस समय पे बहुत कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं गाइस, और वो कॉन्फ्लिक्ट क्या है कि वो कॉम्प्रोमाइज़ कैसे करें, यानी कि वो अपना ईगो कैसे आपके पास आने से पहले छोड़ें, क्योंकि आपके पास वो आते हैं, आपको अगर कॉल करते हैं, टेक्स्ट करते हैं, या आपसे वो एक न्यू बिगनिंग के लिए बात करते हैं कि चलो एक न्यू बिगनिंग कर लेंगे, तो कहीं ना कहीं उनका ईगो बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाएगा। जो वो अभी तक संभाल कर बैठे थे वो उस पर ठेस लग जाएगी, तो वो उन्हीं चीज़ों के बीच में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट कर रहे हैं, क्योंकि आपके पर्सन को कहीं ना कहीं ये समझ में आ गया है कि अब ना आप इक्वल गिव एंड टेक के बिना कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करोगे। अब आप चाहते हो कि अगर हो चीज़ें हो तो बैलेंस हो, अगर आप जितना दे रहे हो तो आप बदले में उतना लेना भी चाहते हो। ये चीज़ें आपको प-, आपके पार्टनर को पता है और उन्हीं चीज़ों को लेकर उनके बीच में, उनके माइंड में बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं कि वो कैसे करें, क्योंकि वो इस चीज़ के लिए रेडी नहीं है अभी कि वो आपको इक्वल गिव एंड टेक दे दें। वो न्यू बिगनिंग तो करना चाहते हैं, लेकिन वो इक्वल गिव एंड टेक में उनका ईगो आ जाता है। अभी आपके पार्टनर को पता है कि आप ना अब अगर आपके साथ जस्टिस नहीं हुआ तो आप उसके, उस चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करोगे, क्योंकि आप कहीं ना कहीं गाइस देखिए तीन कार्ड से मुझे यही दिखाई देता है कि आप ना अब बस चाहते हो न्याय, न्याय और न्याय, बैलेंस, बैलेंस और बैलेंस। जितना मैं आपको दे रही हूँ या दे रहा हूँ उतना मैं भी बदले में एक्सपेक्ट करता हूँ या करती हूँ। आप इनके बिना अब कोई कॉम्प्रोमाइज़, कोई रिश्ता आगे नहीं करने के लिए तैयार हो। इसी चीज़ का आपके पर्सन के दिमाग में बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट चलता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। ठीक है, न्यू बिगनिंग उन्हें बिल्कुल करनी है। Page of pentacles, ace of pentacles, ten of cups card, even वो स्ट्रेटजीज़ भी बना रहे हैं। अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस relationship में हैं, जोग्राफिकली दूरियों पे हैं, तो वो ट्रैवल करके आपकी तरफ बढ़ना भी चाहते हैं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आपको अपने साथ लेकर जाना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पर ये चीज़ है। हीलिंग मोड पे मुझे आपके पर्सन जो पास्ट में आप लोगों के बीच में हुआ ना, उन चीज़ों से हील होते हुए दिखाई दे रहे हैं, उन चीज़ों से ब्रेक लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, उन चीज़ों को अपने आप को ना परेशान ना करे ऐसा करने की कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कहीं ना कहीं विद दिस जजमेंट कार्ड चाहते हैं कि अब एक पॉजिटिव अनाउंसमेंट हो जाए। और क्या हो रहा है ना उनके साथ, देखिए गाइस, उन्हें पता है आपका क्या चल रहा है, तो वो उन्हें ये लग रहा है कि किसी भी तरह से जो अनाउंसमेंट हो ना वो उनके फेवर में हो जाए, यानी कि कहते हैं ना कि काम भी हो जाए और झुकना भी ना पड़े, वो चीज़ आपके पर्सन के साथ हो रहा है। यानी कि उन्हें उनका काम भी हो जाए और किसी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज़ भी ना करना पड़े, किसी तरह का कोई ईगो भी ना हर्ट हो जाए, वो चीज़ उनकी हो रही है। तो पॉजिटिव अनाउंसमेंट का वेट कर रहे हैं कि कुछ मिरेकल हो जाए। इरादा है उनका बढ़ने का, लेकिन इसी जद्दोजहद में, इसी कॉन्फ्लिक्ट में, दिमाग की कॉन्फ्लिक्ट में मुझे अभी तो आपके पर्सन लड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, ये चीज़ है।
हो सकता है आपके बीच में कुछ ऐसी ही चीज़ हुई हो जिसमें आपको कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए बोला हो, आपने नहीं करा हो, तो इसी वजह से आपके बीच में काफ़ी इश्यूज़ हुए थे, ठीक है। यहाँ पे ये भी चांसेस हैं, इतनी डेप्थ में नहीं जा रहे हैं यहाँ पे। मुझे गाइस कुछ कुछ लोग यहाँ पे ट्विन फ्लेम और सोलमेट जर्नी में भी दिखाई दे रहे हो, लेकिन बहुत लिमिटेड लोग, ज़्यादा लोग नहीं, बहुत लिमिटेड लोग दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे सिक्स नंबर यानी कि जून मंथ भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है किसी ना किसी तरह से, ठीक है, ये चीज़ है यहाँ पे। चलिए ये देखते हैं, आपका इरादा भी हमें यहाँ पे पता चल गया है गाइस कि आपका क्या इरादा है। हम ये और देखते हैं आपको करना क्या चाहिए। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में, क्या उन्हें कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना चाहिए। दो कार्ड्स आ गए गाइस। पहला आया है डोर टू स्पिरिट और फर्स्ट चक्रा आर्केंजल मिशेल। एक कार्ड और देख लेते हैं। अभी तक आपके लिए नंबर 32, नंबर 35, नंबर 5 और नंबर 8 इम्पॉर्टेंट हो सकता है किसी ना किसी तरह से, ठीक है। आपको क्या करना चाहिए? स्ट्रेंथ तो आप ऑलरेडी बहुत बना रहे हो गाइस, मुझे पता है। नंबर 50 और नंबर 5 भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। एक कार्ड और देख लेते हैं यूनिवर्स के माध्यम से कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। डिसिट नंबर 25 और नंबर 7 भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। देखिए गाइस, आपसे एंजल्स बोल रही हैं कि बेसिकली ना आपको स्ट्रेंथ बनाए तो रखनी है जो आप ऑलरेडी बना रहे हो, बहुत अच्छे से पेशेंस रख के आप बहुत ज़्यादा हिम्मत जुटा रहे हो, आप इसी ट्रैक पे चलते रहो। पहली चीज़ आपसे ये बोली जा रही है। दूसरा आपसे बोला जा रहा है कि आपके साथ ना एंजल्स हैं, यूनिवर्स डिवाइन सब आपको गाइड कर रही हैं, वो आपको प्रोटेक्ट कर रही हैं। आप जिस भी मझधार पे इस समय पे हो ना, उस मझधार पे वो आपका पूरा सपोर्ट कर रही हैं, यानी कि वो आपको सही मार्गदर्शन दे रही हैं। कहीं ना कहीं आपसे बोल रही हैं आप जिस पाथ पे इस समय पे मार्ग पे चल रहे हो ना, वो एकदम सही है आपके लिए। क्योंकि मुझे गाइस यहाँ पर बेसिकली ये जो रीडिंग जिस पर्सन से रेजोनेट हुई है उनके लिए ये दिखाई दे रहा है कि आप इस समय पे लड़ रहे हो अपने अपने आप को न्याय दिलाने के लिए, अपने आप के अपने सेल्फ रेस्पेक्ट के लिए आप यहाँ पे लड़ रहे हो, क्योंकि यहाँ पे बैलेंस का कार्ड आया है। आप चाहते हो कि आपका जो अब रिश्ता है ना उसकी रूट मजबूत हो, फाउंडेशन उसकी मजबूत हो, आप ऐसा चाहते हो। और इसीलिए यूनिवर्स और एंजल्स आपको बोल रही हैं कि हाँ आप सही मार्ग पर हो, ये चीज़ है। उसके लिए एंजल्स आपको स्ट्रेंथ देने के लिए भी तैयार हैं। वो आपसे बोल रही हैं कि हम आपको जितनी स्ट्रेंथ चाहिए हम आपको देंगे। उसके अलग गाइज यहाँ पर आपसे ये भी बोला जा रहा है कि बिवेयर, यानी कि सावधान होना है आपको।
मैन्युपुलेटिव लोगों से, ठीक है। आपकी लाइफ में अभी काफ़ी लोग हैं ऐसे जो आपको चीज़ों को मैन्युपुलेट करके बता सकते हैं। ऐसे उनके दिल में काफ़ी चोर है, उनकी आंखों में काफ़ी ज़्यादा चोर है। आप उन लोगों से बचकर रहो, सावधान रहो, उनसे भी आपको यूनिवर्स और डिवाइन जो है बचा रही हैं यहाँ पे। तो आपको बहुत ज़्यादा समझदारी से यहाँ पे काम करना है। वो आपको बोल रही हैं स्ट्रेंथ बनाए रखो, जब तक आपके हिसाब से चीज़ें नहीं होती हैं, आपके आपको आपका मान सम्मान, आपको आपका न्याय नहीं मिलता है, तब तक आप अपने आप में स्ट्रेंथ बनाए रहो, उसके लिए हम आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। कहीं ना कहीं एंजल्स आपको इन मैन्युपुलेटिव लोगों से बचाने का भी काम कर रही हैं। यहाँ पे जो डबल फेस बनाकर रखते हैं ना, सामने बहुत मीठे होते हैं, अंदर से बहुत जहर होता है, उन लोगों से एंजल्स और स्पिरिट और यूनिवर्स आपको बचा रहे हैं उन मैन्युपुलेटिव लोगों से। यहाँ पर ये चीज़ भी आपको बताई जा रही है। तो आप गाइस इस चीज़ को लेकर कि आपने गलत तो नहीं करा या आपके साथ ऐसा हो रहा है, ये चीज़ बिल्कुल मत सोचो। आपसे सब एंजल्स बोल रहे हैं आप एकदम सही मार्ग पर हो इस समय पे। आज के लिए आपके लिए क्या पॉजिटिव अफर्मेशंस है, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए आज क्या पॉजिटिव अफर्मेशंस है, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। My partner believes in me and support me fully. Exactly guys, देखो अगर आपके पर्सन आपको सपोर्ट नहीं करते हैं, आप पर विश्वास नहीं करते हैं, तब तक आपका उनके पास होना या उनका आपके पास होना ना होना बराबर है। तो आपको यही बोला जा रहा है कि आप ये मैनिफेस्ट करो कि आपके पर्सन आप पर विश्वास भी करते हैं और आपको सपोर्ट भी करते हैं, ठीक है, ताकि ये चीज़ आपकी लाइफ में अच्छे से मैनिफेस्ट हो जाए। एक कार्ड और दीजिए यूनिवर्स, प्लीज़ यूनिवर्स, एक अफर्मेशन और दीजिए हमको। ये आया है guys, I am beautiful and everybody loves me. See देखो, क्योंकि कई बार होता है ना गाइस, हम इतने होपलेस हो जाते हैं, हमारा कॉन्फिडेंस इतना लूज़ हो जाता है, जो हम अपनी, हमारे पास जो क्वालिटीज़ होती हैं ना, हम उन्हें इग्नोर करने लगते हैं या उन पर ध्यान नहीं रखते हैं। तो आपसे बोला जा रहा है आप मैनिफेस्ट करो कि आप ब्यूटीफुल हो, सुंदर हो, चाहे मन से हो या ऊपर से हो। फिज़िकल ब्यूटीफुल को नहीं बताता है ये, इनर ब्यूटी को बताता है। तो आपसे बोला जा रहा है आप मैनिफेस्ट करो कि आप इतने अच्छे हो, इतने ब्यूटीफुल हो कि हर कोई आपसे प्यार करता है, ठीक है। ये चीज़ आज आपको मैनिफेस्ट करनी है गाइस। आपके पार्टनर के मैसेजेस और देख लेते हैं आज। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन के क्या मैसेजेस हैं, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए।
First one is I want you. देखिए, मैंने आपको बोला ना कि उन्हें चाहिए आपके साथ relationship आगे कंटिन्यू करना। Don't worry about who wants me because I want you. वो आपसे बोल रहे हैं कि इसकी चिंता मत करो कि उन्हें कौन चाहता है, क्योंकि वो तो आपको चाहते हैं। गिव मी सम टाइम। वो आपसे बोल रहे हैं कि उन्हें थोड़ा समय दो। ऑब्वियसली वो अभी बहुत ज़्यादा उनके दिमाग में कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, तो वो आपसे बोल रहे हैं कि उन्हें थोड़ा समय दो यहाँ पर, ठीक है। तो गाइस ये थी मेरी रीडिंग। आई होप आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट करी हो। अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है, आपसे रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मुझे बताना और मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा, ताकि इसी तरह से और अच्छी अच्छी रीडिंग्स और अच्छे अच्छे टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूँ ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। ओके, टाटा, बाय बाय।